मुख्यमंत्री वीरभदर सिंग ने हमीरपूरे में हिमाचल बीजेपी सरकार पर तंज कसे हैं और बीजेपी सरकार को आर से स्के लोग चलाने के मुद्धे पर वीरभदर सिंग ने कहा कि आर से सत्ता चलाईगी तो परदेश का भगवान ही रखवाला है मुक्य मंत्री के दफ्तर में तीन ओएस्टी थे हैं और दो को तुम जानता हूं जो आरेसस के दोग हैं पूर मुक्य मंत्री वीर भदर सिंग ने मुक्य मंत्री जैराम ठाकुर पर कोईटी का टिपनी करने से ग्रेज किया और कहा कि मुक्य मंत्री भले इंसान है हैं वो पर इन तो कापी प्राजिया मगर प्रशाशन में पर पर एक दफर है वो मिस्टरी कामत पर ने हैं उनके अच्छे है नेक आदमी है उनके उपर कोई करॉप्शन का चार्ज नहीं है और अब अब उनको अपने को भाजमर के अंदर जमाने के लिए वीर बहत्री को गरगाली दें तर्किस को देंगे मुक्यमंतरी जैराम ठाकुर के हाल ही में हमीरपुर दोरे के दोरान वीर बहत्र सिंग पर कई मुद्दों की जानकारी ना होने के बियान पर पूर मुक्यमंतरी वीर बहत्र सिंग ने कहा कि मैं कोई डमी चीफ मिनिस्टर नहीं रहा हूँ और मैंने अपनी सरकार की समय ब्यूरोक्रेशी को भी लगाम कशकेर रखी थी और सारे फैसले सरयाम लिये हैं मैं कोई डमी चीफ मिनिस्टर नहीं था ऐसी बात कर सकता है मैं नहीं कहते हैं वो है अब इसे ट्रेशर पा हसल करेंगे वो कोई फाइल की सरकार की नहीं चाहती थी जिसको भी ब्यूरोक्रेशी को पुश किया काम करने के लिए और जो भी काम हुआ है कैबिनिट की मर्जिसी हुए है किसी के पीड के पीछे नहीं बहत करने के बाद मुक्ह मंतरी जैराम ठाकुर के ग्रीयक शेतर जनजहली विबाद पर वीर भदर सिंग ने उल्टा पल्टवार करते हुए कहा कि भाजपा के कुछ नेता खुद मुक्ह मंतरी को कमजोर करने में लगे है बीर भदर सिंग ने कहा कि जनजहली सराज विदान सबाक शेतर का मुक्हाले होता था और लोगों की मांग पर एल्टेम कारेल इस इस इलाके को दिया गया था उन्हेंने कहा कि ये दूर दराज के लोगों के लिए बीच का केंदर है और अब बीजेपी नेता गुमरा करने के लिए ऐसे बयान दे रहे हैं जनजली के मुद्धे पर सरकार का कहना है कि पिछली सरकार ने गल्द हल्द माफ़ा दिया था जिसके कारण जो है ये सारा भी बात है कमल कम मुखे मनते को यह जी कहना चाहिए वो में मित रहे हैं और श्रीफ आदमी है और मैं ये दावे के साथ कहसेता हूं कि जनजली जो टुनाव शित्र है एक विक्रा हुआ पाई लाका है जिसमें बूर दुराद के लाके भी सामिन है और उसका अगर विकास हुआ है तो कांगिस सरकार के द्वारा ही हुआ है वो अच्छे है मैं जहें श्रीफ है देख है अगर अगर कहें कि कांगिस से कुछ काम ली किया तो गज़त बात है जनजली जनजली जहें सारे बड़े बड़े दफ्तर पेरे जनजली में होते हैं तो ये दो की मांग सी कि एक निश्टले एज़ाई के लिए और ली एस्टम का दफ्तर खुला हुआ है अपने एज़ाई के लिए जो है जिल जारी को सरकार ले चाटा खुदा है और इनों ने खुद जो है अभी अमेले की शप्त ली तो उन्हें वो जो एस्टम का दफ्तर जनजली में हुए वा जारी से अप शप्त ली तब कि नहीं हुए इतराश के है वो कमजोर करने चाहते है स्की मिर्स्टर को वीरबंतर सिंग ने कांगरेस के संगठन वा प्रदेश अद्रेक्स पर भी खमला बोलते हुए कहा कि उनके नेतरतों में पार्टी मजबूत होने की बजाए कमजोर हुई है और उन्होंने पिक एंड चूज करके कई लोगों को सब्सक्राइब के बाहर का रस्ता दिखाया है एक होड़ लगी है प्रेशी सी प्रेज़ेंट ऐसे बेहेब कर रहे हैं इसे डिक्टेटर ऑफ दी कॉंगर्स पार्टी है और उन्होंने पार्टी आवशे तजार होना चाहिए इस वद पूरने तरह त्यार है मैं क्या नहीं स नागे रखेंगे क्योंकि इसमें इसनीक शम्ता नहीं है कि वो सिंकर्स्ट्री को मद्बूत कर सके और वो जो है हम शादार जीत हासल कर सके हैं वहीं लोगसबा चुनावों के मुद्दे पर उन्होंने का कि पार्टी जीत के लिए चुनाव लड़ेगी चाहे कोई भी उमीदवार हो जितने के जिए फुनाव लड़ेगी आदेवेद हो जाए जो भी ख़ड़ा हो जाए पहार सिंग ख़ड़ा हो जाए चाटान सिंग ख़ड़ा हो जाए सब के साथ रहेगे अमीदवार सर वही अंतिन प्रशनों में तियार अनौस करेंगे अभी कॉंगर्स पार्टी ने अफटर आपकामी चुनाव के लिए अमीदवारों का फैसा जी किया है जद हो जाएगा नाम में पड़ा दिखा गया कि दो लोग दिखा जगे हैं कोई दो किस कान से निका जगे हैं क्या उनके खिलाप चार्ट सा यह मुझे मातुम नहीं है जो जिसको जो मर्जी हुई उसी भी निका दूँ सब तक चलता रहे दर से रहे चालता देर सकते हैं तो उसकी कुर्मत भेंदी है नौजवान हैं काफी समय उनकों उनकों प्रदेश कुमि कर देश के तौरान में पार्टि मजबूज होने के बगाहे कंदोबर हुई हैं कुटबादियां पड़ा हुई हैं और महां कौन किसके साथ है और किसके साथ निया है किसाहदार पर झो है ओव्रश के साथ ह anomal He Sprat बलाई जा रहे हैं पुट बात ही नहीं है, और अग्डिशन ही नहीं है मचल में, लेगनों सब्सक्राइब नहीं है अग्डिशन, ऐसे नहीं है कि दो चाहग आवनी बैठे और उन्होंने फैस्ता कर दिया यह PCC का मेंबर होगा, इसको रखोर्ष को लिखा दो, प्राना GCC का प्रदेर बनेगा, अग्डिशन का प्राना दोर्देवर जिसिका प्रदेब बनेगे, अवीधिधिन बैर बनेगे, वीधिन बेले बनेगे, वीधिन भीधिन.